मैं भारत को भारती अता की मानविता के आधार पर फिर से ख़़ा करना चाहता हूँ, उसकाम में लगाओं दिन चर्या के अध्याय में सबेरे सोकर उठने से रात तक सोने में क्या-क्या करना चाहिए उसके सारे नियव में तो उस अध्याय के अनुसार हमेशा इस्नान करने का सबसे अच्छा समय है सुबह का समय उसमें उठने का ये है कि साड़े चार बज़े के आसपास उठ जाना चुड़ी और इसनान का समय उसमें है छे से साड़े चे बज़े का तो सुबच छे साड़े चे बज़े के आसपास आप इसनान करेंगे अभी गर्मियों में तो आसान है वेकिन आप बोलेंगे भी खंड़ी के दिनों में इस्नान करना सुवय이면 सटारी ज़्य होग मुझिता हैं कि इसनान हमेशा सब्सक्राइब सबस्दाना ओट और है यह क्यों होता है यह थोड़ी देर मात बताने कि शांका भी इसनान होता है लेकिन वह रोगियों के लिए है कुछ खास भीमारिय दिनको रहे उंको शाम का इसनान बहुत अच्छा होता है लेकिन सभी स्वस्थ लोगों को पिभता इसनान हाँ अभी इनों ने एक प्रश्ण पूछ लिया है अभी चर्चा हो रही थे नगा इसनान की तो इन्होंने पूछ गिला कि गरम पानी का इसनान या ठंडे पानी का इसनान आयरोवेट में बहुत इस्वश्टुता से लिखा गया है कि गरम पानी से कभी भी इसनान महीं करना चाहिए गरम पानी पीना चाहिए इसनान में हमेशाभ ठंड़ा पानी ही रखना चाहिए ठंड़ा पानी से मतलब जो सामान में आप्मान का पानी है वही पानी से इसनान करना अच्छा होता और अगर आपको कोई बहुत बड़ी मजबूरी है नाम लीजाई आपको जक्रमने फीवर हैं बहुत तेज बुखार और आप नहाना चाहते हैं तो ऐसी इस्तिकी में गरम पानी उप्यूप कर सकते हैं अगर स्वस्थ है शरी तो बिल्कुल भी गरम पानी से पत्ना हिए नहीं को बीमारी आएगी और आयुवेट में बहुत सकती के साथ एक सूत्र रिखा गया है बागव को अगर लिखा टाली तो 65 पानी तो के श्रीज नहीं आता को यहांदत बुरelnिक की लोगों को यह बहुत बुली आदत है विए गरंपानी पानी पत्gestब घरत और किया Metis ? तो आप गड़िए उसका गुम फाली शुरीड पे किसी में अंग पर डाली है सिरौ पर मटढ़ी है उनको बचा ही करने केंता ही सिर्व डालने के लिए ठेंडा ही पानी रख़ेये शादरन पानी है सिर और आँख ये दोनों गरम पानी से बचने चाहिए क्यों बचने चाहिए कारण में बता देता है ये सिर और आँख दोनों जो है ना कफ का इस्थान है हमारे शरीव में तीन दोश होते हैं ना आँख फित और कफ तो ये जो सिर है सिर यहां सबसे ज़्यादा कफ रहता है आँख और सिर में सबसे ज़्यादा कफ रहता है और कफ और गरम पानी की खतरनाक दुश्मनी अगर गरम पानी दें तो कफ और तेजी से बखता है इसलिए सिर और आँख योनों को गरम पानी से बचाना चाहिए आखों का कभी भी धोना हो तो थंडे पानी से ही धोए ताकि शरीव को थोड़ा गरम पानी डालने को चलेगा नहीं तो मेरा सुझाओ है कि गरम पानी डाली ये मैं थंडे पानी से ही नाए आईरवेदी कुपचार के सभी दर्शकों को साध्रबंदे आप सभी लोगों ने अपना बेस कीमती समय निकाल कर भाई स्री राजु दिक्सित जी का अदभूद व्याख्यान सुना इसके लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद लेकिन दोस्तों आज के इस समय में केवल इन व्याख्यानों को देखना इम सुनना ही काफी नहीं है इन दुर्ले व्याख्यानों को आप अपने चित परीचित इन दोस्तों तक सेर करें ताकि समाज का परतेक व्यक्ति इन से भी चीजों का महत्वे समझे एवमिन का लाब उठा सके इसी के साथ वन दे मातरम जय हिंद